सर, अगला प्रश्न यह है कि ऐसी खबरें हैं कि चीन जल युद्ध की तैयारी कर रहा है, यह जल युद्ध है क्या और हमारी जवाब देने की तैयारी क्या है?
नीरज जी, ये जो आपने सवाल किया बहुत अहम सवाल है एक्चुअली। ये चीन के साथ बाकी चीज़ें हमने अभी बात की, बाकी तो चीज़ें चली रही हैं। चीन ही एक ऐसा देश है आज के तारीख में अगर आप देखें तो हम जल, थल और नभ जो हम कहते हैं, तीनों साइबर और स्पेस, हर जगह हमारी चुनौती है चीन के साथ। लेकिन ये जो एक चीज़ है जिसके ऊपर काफ़ी पहले से ये गौर तो हो रहा है, जो डिफेंस एस्टेब्लिशमेंट है, सुरक्षा से जुड़े लोग हैं, ये इसके ऊपर समीक्षा करते रहे हैं। चीन ने, जैसे आपने बताया, एक बहुत बड़ा डैम बना रहा है जो ब्रह्मपुत्रा पर, जो हम ब्रह्मपुत्र कहते हैं हमारी तरफ, और उसकी तरफ सियांग रिवर जो है, और इसके ऊपर उन्होंने जो बना रहे हैं तकरीबन उनका तो कहना है कि इक्यावन मेगावाट की गीगावाट जो है प्रोड्यूस करेंगे बिजली वहाँ पर, और बहुत बड़ा डैम बना रहे हैं। लेकिन जो परेशानी की बात यह है कि ये डैम वो नहीं होता है जिसमें <clears throat> फ्लो वाटर डैम होता है कि पानी का हमने इकट्ठा किया और पानी छोड़ते भी जा रहे हैं। ये पानी वहाँ इकट्ठा कर रहे हैं और इनका कहना यह है कि इस डैम से वो इरिगेशन से लेकर के पानी की जो समस्या है वो सुलझाएंगे। अगर आप स्टैटिस्टिक्स लीजिए <clears throat> तो चीन जो है 20% दुनिया की पॉपुलेशन उसके पास है, और लेकिन उसके पास सिर्फ 7% वाटर रिसोर्सेज हैं। हमारा जहां तक सवाल है, 14% हमारे पास दुनिया की पॉपुलेशन है और भारत के पास सिर्फ 4% ही जो पानी के स्रोत हैं या सुविधाएं हैं हमारे पास हैं। तो दोनों के पास दोनों के पास प्रॉब्लम है पानी की। और ये एक ब्रह्मपुत्र आपको पता है कैसी नदी है, वो हर समय आसाम में जब भी बाढ़ आती है या बारिश होती है, आपको पता है कि बाढ़ की सिचुएशन वहाँ पर कितना जटिल है और कित अभी तक हम कंट्रोल नहीं कर पाए हैं। और वहाँ पर अगर चीन ऐसी हरकत करता है तो वो दो चीज़ें, एक तो पानी की कमी कर सकता है हमारे इलाके में, क्योंकि ये ऊपरी इलाका है वहाँ पर, और दूसरा ये डैम इतना ज़्यादा बड़ा है जिसके पानी को इस्तेमाल करके वो सामरिक दृष्टि से भी इस्तेमाल कर सकता है और पूरे इलाके में फ्लडिंग कर सकता है, जिसका कि हमारे पास अभी आ, हमें सोचना पड़ेगा कि हम क्या कर सकते हैं। अभी तो हम कुछ कर नहीं पाए हैं इस मामले में।
दूसरी जो चीज़ आपको पता है, जितने भी ये वाटर रिसोर्सेज हैं, नदी ले लीजिए, रिवर है, ये जो इरिगेशन चैनल्स हैं, कैनाल्स हैं, ये सारे जो है सामरिक दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। अब हमारे वेस्टर्न फ्रंट में देखिए पाकिस्तान के साथ जितने कई जगह ये जो इरिगेशन चैनल्स हैं, डीसीबीज हैं, डिस डिच कम बंद, ये सब पर डिफेंसेस हैं और सब सामरिक दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। रिवराइन रिवर्स हैं वो इम्पोर्टेंट हैं और यही चीज़ वहाँ भी है जो हम जिस स्रोत की बात कर रहे हैं। मेकांग रिवर, आपको मेकांग रिवर पर भी जो बर्मा से के थ्रू फ्लो करती है China से, वहाँ चीन ने आ, बनाया था डैम और देखिए वहाँ पानी की कितनी किल्लत हो गई बर्मा में या म्यांमार में उसकी वजह से। तो ये तो एक आ, ऐसी चीज़ है जिस पर हमें काफ़ी ध्यान देना पड़ेगा। हालांकि हिंदुस्तान ने भी अभी काफ़ी स्टडी के बाद वहाँ पर प्रपोजल भेजा है और हम भी जो सियांग है जिसकी हम बात कर रहे हैं वहाँ पर डैम बनाने जा रहे हैं, बनाने का प्रपोजल है। उसमें यह है कि अभी तक जो था कि ग्यारह इक्यावन मेगावाट का जो है वहाँ हम हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर लगाएंगे, बनाएंगे और डैम बनाएंगे वहाँ पर, लेकिन ये फिर भी कम है। और ये जो है हम सिर्फ ये कर सकते हैं कि हम पूरा कर सकें अपनी पानी की ज़रूरतें, लेकिन सामरिक दृष्टि से हमें बहुत ज़्यादा और स्टडी करने की ज़रूरत है कि हम किस तरह से इस चुनौती का हम सामना कर सकते हैं आ, उस पूरे नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट इलाके में, क्योंकि एक जगह नहीं है, चीन ने कई जगह ये कर रखे हैं। अगर हम आपको कुछ एग्जाम्पल दें जिसमें कि वो तो चीन का कहना था कि हाइड्रो पावर पावर जो है एक्सप्लॉयटेशन करना चाहते हैं वहाँ पर, लेकिन आ, एक जांगमू डैम बनाया था चीन ने 2010 में, काफ़ी उन्होंने पहले तो बताया नहीं किसी को और उसके बावजूद उन्होंने बनाया, और वो वो भी एक तरह से हमारे लिए बड़ा इम्पोर्टेंट है सामरिक दृष्टि से। हालांकि 2002 में एक एग्रीमेंट हुआ था चीन और हिंदुस्तान के बीच में कि जो ये खास करके अप्रैल से लेकर के अक्टूबर के बीच में, चूँकि वो सीज़न होता है पानी, बारिश का, पानी का, कि इस बीच में जो वाटर लेवल है वहाँ पर, जो पानी की या जल की स्थिति है, वो आपस में हम शेयर करेंगे चीन और हिंदुस्तान। हालांकि छः छः महीने पर ये था, फिर हुआ कि तीन तीन महीने बाद शेयर करते रहेंगे, फिर बीच में मानसून के टाइम डेली बेसिस पर भी था। लेकिन जो हमारा डोकलाम हुआ उसके बाद से चीन ने शेयर करना बंद कर दिया है। हालांकि अब सैटेलाइट्स हमें रखनी पड़ेंगी या हैं हमारे पास स्पेस से जो हम देख सकते हैं, जो मॉनिटर करें, और इसमें हमें काफ़ी अभी काफ़ी कुछ और भी करने की ज़रूरत है। लेकिन ग्राउंड लेवल पर सैटेलाइट्स फिर भी उतनी क्लियर पिक्चर नहीं दे पाएंगी जितनी कि ग्राउंड लेवल पर हम देख सकते थे, पता कर सकते थे। तो ये बहुत ज़रूरी है मॉनिटर करना और इसके लिए तैयारी करना दोनों। और इसके ऊपर ऐसा नहीं है कि ये स्टडीज़ हुई हैं, अपने हिंदुस्तान में भी एक जहाँ तक आ, मेरा वो है आईडीएसए जो हमारे हैं और बाकी लोगों ने भी इसके ऊपर स्टडीज़ की हैं और आ, सरकार के पास ये चीज़ें स्टडी रिपोर्ट्स गई हैं। सुरक्षा जो हमारे इस्टेब्लिशमेंट हैं, संस्थाएं हैं, उनके पास भी वो भी जागरूक हैं इस बारे में। और लेकिन ज़रूरी है कि हम इसके ऊपर और ज़्यादा सोच विचार करें और अपने आप को सक्षम बनाएं इस चुनौती का भी सामना करने के लिए।
सर बहुत धन्यवाद आपका इस कार्यक्रम से जुड़ने के लिए, और वाकई आपने आज जिस विस्तार के साथ रक्षा सुरक्षा चुनौतियों पर हमारा मार्गदर्शन किया है, पाठकों के दर्शकों के मन में जो सवाल उठते हैं उनका जवाब देने का प्रयास किया है, उससे निश्चित तौर पर सबको लाभ होगा। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। बाकी देश दुनिया की खबरों के लिए बने रहे आप प्रभासाक्षी के साथ।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।